जोगिंदनगर के लड़भडोल में एक श्रधालूं से भरी टेंपू ट्रेवलर पहाडी से टकरा गई इस हाथसे में दो बच्चों सहीद साथ लोग खायल हो गई सभी खायलों को अस्पताल में भरती करवाया गया है मंगलवार दोपहर बाद गोलवा में टेंपू ट्रेवलर की अचानक ब्रेक फेल हो गई गाडी में 13 लोग सवार थे सभी लोग जोगिंदनगर के बनों से सिमसा माता मंदिर जो रहे थे गाडी की ब्रेक फेल होने के बाद चालक ने गाडी सामने पहाडी से मार दी जिससे कोई बड़ा हाथसा होने से टल गया वही मौके पर स्थारिय पुलिस चौकी प्रभारी राज सिंग ने घटनस्थल का जोईजा लिया और खायलों को 108 एंबुलेंस के जरिये सिविल अस्पताल लड़भडौल पहुंचाया यहाँ पर उनका इलाज चल रहा है जी कोई कीछ इन साल का जी ड्राइवर के साथ बारादे जी तो किस तरह से वाट्स रहें तो यह जो प्रभी पहलों प्रभी